नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? अगर आप ये देख रहे हैं तो आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी होने वाली है। अब उस चीज़ के लिए बिल्कुल लाइट हो जाइए और इसे यूनिवर्स के एक मैसेज के तरीके से ले लीजिए कि हाँ, मेरी मैनिफेस्टेशन पूरी होने वाली है, मुझे रिसीविंग मोड पर आना है, तो उस चीज़ के लिए क्या-क्या करना होगा। रिलैक्स होना है, ज़्यादा उन चीज़ों के बारे में नहीं सोचना है, डाउट्स, इनसिक्योरिटी, नेगेटिविटी, इन सारी चीज़ों को अपने आप से दूर कर देना है। क्यों? क्योंकि रिसीविंग मोड पर आने के लिए ये सारी चीज़ों की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके लिए आपकी खुशी की ज़रूरत है, आपके हाई वाइब्रेशन की ज़रूरत है, आपके सेल्फ लव की ज़रूरत है, आपके चेहरे पर जगमगाती हुई स्माइल की ज़रूरत है, आपके ग्रोथ का समय आ चुका है, उसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। उस चीज़ को पकड़ लीजिए और उसको करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपकी मैनिफेस्टेशन सीरियसली पूरी होने वाली है और आपको रिसीविंग मोड पर आना है। बस इतना करना है आपको। इतना करने के लिए इन छोटी-छोटी चीज़ों को तो पीछे छोड़ ही सकते हैं ना। देखिए, इन चीज़ों को अगर आप पकड़ करके रखेंगे तो मैनिफेस्टेशन तो यस आपकी पूरी होने वाली है, लेकिन उसमें आप खुद ही डिले कर देंगे। आप ये सारी चीज़ें करके ब्लॉकेजेस डालते हैं तो वो चीज़ आपसे पास आने की बजाय यहाँ होती है, लेकिन आपने इतने सारे ब्लॉकेजेस खड़े कर दिए होते हैं कि आपको थ्री डी रियलिटी में दिखनी बंद हो जाती है, आपको दिख ही नहीं पाती है। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे कि चंद्रमा है आसमान में, आज फुल मून है, ठीक है, लेकिन बीच में बादल आ गए, इतने बादल आ गए, इतने बादल आ गए कि वो होते हुए भी आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो अगर आप इनसिक्योरिटीज, डाउट्स, ये सारी चीज़ों को अंदर डाल करके रखते हैं ना, तो वो होगा, वो है, ऑलरेडी है, लेकिन आपको अपनी लाइफ में घटता हुआ नहीं दिखाई देगा, ठीक है। अगर आप रिसीव करना चाहते हो, उन सारे बादलों को आप हटाना शुरू कर दो, अपने आप को रिसीविंग मोड में लाना शुरू कर दो, क्योंकि ब्रह्मांड ने आपको इस मैसेज तक पहुंचाया ही इसलिए है ताकि आप नेगेटिविटी से दूर हो जाओ, डेस्परेशन से दूर हो जाओ, सारे के सारे डाउट से दूर हो जाओ और अपनी मैनिफेस्टेशन को रियल में घटते हुए देखो। थोड़ा सा डिटैचमेंट की भी प्रैक्टिस करो, किसी दूसरी चीज़ पर काम करने लग जाओ, अपनी खुशियों पर काम करने लग जाओ। रिसीविंग मोड पर आने के लिए अपनी बॉडी पर, अपनी हेल्थ पर, अपनी स्किन पर, अपने हेयर पर, अपने करियर पर, इन सारी चीज़ों पर ध्यान लेकर के चले जाओ। जो कुछ भी मैनिफेस्ट कर रहे हो ना, वो ज़रूर पूरा होने वाला है, वो होने ही वाला है। आप उसे खुद से रोको मत, ठीक है। अगर ये मैसेज आप तक पहुंच गया है ना, आप इसे फील कर रहे हो ना, तो ट्रस्ट मी, आप बहुत जल्दी रिसीव कर लोगे। बस रिसीविंग मोड पर बने रहने की देर होती है और वो चीज़ आपकी गोदी में आ जाती है, आप मैनिफेस्ट कर लेते हो और उसके साथ आप जीना भी शुरू कर देते हो। तो करोगे ना आप अपने आप को रिसीविंग मोड पर लाने की तैयारी आज से, अभी से, इसी वक्त से। उसी एनर्जी में आइए, उसी वाइब्रेशन को फील कीजिए, उसी चीज़ को ऐसे महसूस कीजिए कि ये हो गई है एंड डिटैच, रिलैक्स, ये हो गई है, हो गई है तो इतना ज़्यादा अटैच होने की ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ हमारी लाइफ में घट जाती है उससे हम उतने ज़्यादा अटैच नहीं होते हैं। जो चीज़ नहीं घटी होती है उसी चीज़ को लेकर के हम डरते हैं, डाउट्स लेके आते हैं, सवाल लेकर के आते हैं, कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। लेकिन जो चीज़ घट जाती है उस चीज़ से अटैचमेंट भी उस लेवल का नहीं रहता जब तक वो चीज़ हमें मिली नहीं होती। तो इसलिए डिटैच होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप डिटैच होंगे, आप सबकॉन्शियस को एक डायरेक्ट मैसेज भेजते हैं कि ये चीज़ ऑलरेडी मेरी है, ठीक है। खुश रहना, पॉजिटिव रहना, अपने ऊपर लगातार काम करते रहना, आपको रिसीविंग मोड पर तुरंत लेकर के चला जाएगा और आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी होने ही वाली है। यकीन करिए आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी होने ही वाली है। बस आपको रेडी रहना है उसे रिसीव करने के लिए। I love you. अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ठीक सारा प्यार। Love you, tata.